Hi everyone, this is Ayush and welcome back to the channel. दोस्तों, काफी दिनों से आप लोगों के कमेंट आ रहे थे कि SL Hunting पे वीडियो चाहिए। देखिए, SL Hunting कोई नई चीज नहीं है मार्केट में। मार्केट जब से एग्जिस्ट करता है तब से SL Hunting वहां पे काम करता है। आप लोगों को एक चीज समझना पड़ेगा कि trading एक ऐसा बिजनेस है ना, जब तक किसी का लॉस नहीं होगा वहां पे आपका प्रॉफिट नहीं हो सकता है। अगर आप प्रॉफिट कर रहे हैं इसका मतलब है कि वहां पे किसी ना किसी का लॉस जरूर हो रहा है। अगर आप लॉस कर रहे हैं इसका मतलब कि वो पैसा किसी ना किसी के पास जा रहा है। Simple, this is a zero sum game. मैं इन्वेस्टिंग की बात नहीं कर रहा, मैं trading की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो वहां पे SL Hunting काम करता है। जो Big players होते हैं, जो ऑपरेटर्स जिनको आप बोलते हो, वो क्या करते हैं ना, जो आप पैटर्न्स यूज करते हैं उन चीजों का वो यूज करते हैं आपका एसएल हिट कराने के लिए, ठीक है। सारी दुनिया सेम टेक्निकल Analysis use करती है। आप जो भी टेक्निकल Analysis पढ़ते हैं, चाहे वो ब्रेकआउट्स हो गए या फिर जो ट्रायंगल पैटर्न, कोई भी पैटर्न हो गया, वो सबको पता है। अगर आप खुद सोचो कि अगर जैसे कि एक मैं एग्जांपल लेता हूं फ्लैग एंड पोल पैटर्न का, ये एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न है। इसका क्या होता है कि ऊपर जब भी ब्रेकआउट होता है, जितना इसका पोल है उतना आपको ऊपर टारगेट मिलता है। ये चीज किसको नहीं पता है? आप में से जितने लोग देख रहे हैं सबको पता है, आप में से जितने लोग नहीं भी देख रहे हैं उनको भी पता है ये, करेक्ट। तो आप खुद सोचो, अगर सारे लोग यहाँ पे प्रॉफिट्स बनाएंगे तो वहां पे लॉस किसका होगा, और अगर किसी का लॉस नहीं होगा तो प्रॉफिट किसका कैसे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सारे लोगों का प्रॉफिट कभी भी नहीं हो सकता जब तक कुछ लोगों का एसएल हिट नहीं होगा, आप प्रॉफिट कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो थोड़ा सा ही अलग बिजनेस है। बाकी बिजनेस में क्या होता है कि आपके कुछ सर्विसेज होते हैं, आपके कुछ क्लाइंट्स होते हैं या फिर कस्टमर्स होते हैं, आप उनको अपने पास लाते हैं। मतलब कि या तो आप उनको सेल करेंगे या फिर आपका जो कॉम्पिटिटर होगा वो उनको सेल करेगा। जो क्लाइंट होता है उससे आप पैसे कमाते हो। यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आपका जो कॉम्पिटिटर है उससे आपको पैसे कमाने। अगर आप ट्रेड कर रहे हो और मैं ट्रेड कर रहा हूं वहां पे, तो या तो आपका प्रॉफिट होगा या फिर मेरा प्रॉफिट होगा, राइट। तो SL Hunting कोई बुरी चीज नहीं है। हाँ, इसको कुछ अवॉइड करने के तरीके होते हैं, इसको ट्रेड करने के भी तरीके होते हैं। तो ये सारी चीजें कैसे करते हैं, आइए आज के वीडियो में धीरे-धीरे करके समझने की कोशिश करते हैं। सो let's say कि यहाँ पे आपके पास एक ब्रेकआउट लेवल है या फिर ब्रेकडाउन लेवल कह लीजिए, दोनों साइड सेम चीजें काम करती हैं। सपोज दिस इज अ एक सपोर्ट जोन एंड प्राइस देखो अगर यहां से ब्रेकडाउन करता है ना, तो यहाँ पे आपके पास तीन केस हो सकते हैं। तीनों को थोड़ा सा ध्यान से देखना। Let's say कि यहाँ पे आपके पास जो फर्स्ट केस है उसमें प्राइस नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है और फिर अपने जो रिसेंट लोज है यहाँ के इसको क्रॉस करके नीचे निकल जाता है, ठीक है। This is case number one और ये सबसे एक आइडियल केस होता है जहां पे आप बिल्कुल ही इजीली प्रॉफिट कर पाते हैं।
सेकेंड केस क्या हो सकता है, प्राइस यहाँ पे एक बार टच करता है, वापस ऊपर जाता है और फिर नीचे निकल जाता है। यहाँ पे आप सेल करते हैं, उसके बाद प्राइस इमीडिएटली हिट करता है आपका स्टॉप लॉस। ये आपका स्टॉप लॉस, ऑब्वियस सी बात है कि जो लास्ट स्विंग रहता है यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस होता है। ये हिट करने के बाद प्राइस देखिए यहाँ पे दो चीजें कर सकता है, या तो यहाँ पे डायरेक्टली ऊपर निकल जाए या फिर यहाँ से वापस से नीचे आके आपका टारगेट हिट कर दे। ठीक है, this is case number two. Case number three क्या हो सकता है, प्राइस नीचे गया, एक इसने बाउंस लिया, वापस से नीचे गया, आपका यहाँ पे एंट्री बना और उसके बाद प्राइस इमीडिएटली ऊपर जाके आपका स्टॉप लॉस हिट करता है और सेम डायरेक्शन में चलना स्टार्ट कर देता है। तो देखो यहाँ पे दोनों चीजों में ना आपका स्टॉप लॉस हिट होता है। ये सबसे एक आइडियल केस होता है जहां पे हर कोई इजीली पैसे कमा पाता है। और दूसरा केस ये होता है जहां पे आपका ये जो स्टॉप लॉस है वो हिट करता है, उसके बाद प्राइस फिर से आपके डायरेक्शन में आके आपका टारगेट हिट कर देता है। ठीक है, थर्ड केस यहाँ पे प्राइस आपका स्टॉप लॉस हिट तो करता है लेकिन वापस आपका टारगेट कभी हिट नहीं करता, ऊपर निकल जाता है और जिस डायरेक्शन में आपका स्टॉप लॉस था वहां से एक रिवर्सल बन जाता है यहाँ पे। ठीक है, तो जो सेकेंड केस है और जो थर्ड केस है, यहाँ पे आपके पास देखिए दो ऑप्शन बचते हैं। या तो आप ये सीख जाएं कि इन चीजों को कैसे ट्रेड करते हैं, आपका जो स्टॉप लॉस हिट होता है उसके बाद आपने देखा होगा कि कई बार ऊपर के साइड या फिर नीचे के साइड काफी बड़े मोमेंटम होते हैं, तो या तो आप उन मोमेंटम को कैप्चर करना सीख जाए या फिर आपको ये पता हो कि ये जो स्टॉप लॉसेज होते हैं उनको हंट करने से कैसे अवॉइड कर सके, कैसे उनको हम बचा सके। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि इन चीजों को कैसे ट्रेड करते हैं और SL Hunting को कैसे अवॉइड करते हैं, जो आपके स्टॉप लॉस है उनको कैसे आप सेव कर सकते हैं। अगर आपको इस पे वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट करके मुझे बता दो, नेक्स्ट वीक आपके लिए मैं इस पे वीडियो बना दूंगा। नाउ डायरेक्टली चलते हैं सेटअप की तरफ एंड देखते हैं क्या सेटअप होता है जो कि ऑपरेटर्स यूज करते हैं आपको आपका जो स्टॉप लॉस है उसको हिट करने के लिए। देखिए यहाँ पे सिंपल से दो चीजों का हम यूज करने वाले हैं। प्राइस लेट से कि एक रेंज में ट्रेड कर रहा है काफी देर से, लेट से कि ये एक आपके पास रेंज है एंड प्राइस लेट से कि मॉर्निंग में या फिर किसी भी टाइम फ्रेम पे यहाँ पे ओपन होता है, प्राइस यहाँ पे ऊपर जाता है नीचे जाता है, काफी देर से यहाँ पे रेंज में ट्रेड करता है और ऑब्वियस सी बात है कि किसी न किसी साइड इसको ब्रेकआउट देना है। तो मान लो कि यहाँ पे ऊपर आपको यहाँ पे ब्रेकआउट मिल जाता है। अब आपको ये आपने ट्रेड करा है नहीं करा है, that is completely different part, it's your call. लेकिन अब यहाँ पे जैसे कि मैंने बताया था कि तीन केस हो सकते हैं, प्राइस या तो डायरेक्टली ऊपर जा सकता है, प्राइस या तो अंदर आके आपका स्टॉप लॉस हिट करके वापस ऊपर जा सकता है। थर्ड केस क्या हो सकता है कि प्राइस यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस हिट करके डायरेक्टली यहाँ से नीचे चलना स्टार्ट हो सकता है। तो SL Hunting का जो सेटअप होता है वो केस नंबर थ्री में सबसे बेस्ट एप्लीकेबल होता है। मान लो कि प्राइस यहाँ पे ऊपर ब्रेकआउट देता है, यहाँ पे ह्यूज वॉल्यूम में सब कुछ है और लेट से कि किसी भी वजह से वो ऊपर नहीं जाके वापस से अंदर आने की कोशिश करता है, तो आपको क्या लगता है लोगों के स्टॉप लॉस कहाँ पे होंगे? कुछ लोग हो सकता है रेंज के अंदर रखे हो, कुछ लोग यहाँ पे रखे होंगे जो रेंज होता है उसके नीचे, डिपेंडिंग ऑन की रेंज कितना बड़ा है। अगर छोटा रेंज है तो रेंज के अंदर, और अगर रेंज काफी बड़ा है तो फिर इनके स्टॉप लॉस जो है वो यहाँ पे होंगे। ठीक है।
प्राइस जब भी इस रेंज के वापस से अंदर आना स्टार्ट करता है और वापस से ये जो नीचे का साइड है इसको ब्रेक करता है, ये आपका एक 90% सेटअप बन जाता है। This is a 90% setup. Price अगर लोगों का ऊपर स्टॉप लॉस खा के आया है ना, तो बहुत ही हाई चांसेस, लगभग 90 टू 95% चांसेस ये होते हैं कि प्राइस अब वापस अंदर नहीं जाएगा, यहां से वो नीचे ही जाने वाला है। तो अगर आपने ये ब्रेकआउट लिया है, नहीं लिया है, डजेंट मैटर, आपने यहाँ पे लिया, अपना स्टॉप लॉस दो निकल जाओ, या फिर नहीं लिया है तो वेट करो, जब भी प्राइस दूसरे साइड ब्रेकआउट देगा तो वहां पे आपको एक बड़ा मोमेंटम होता है। आपको हमेशा एक चीज ध्यान रखना है, इस मार्केट में सारे लोग एक साथ पैसा नहीं कमा सकते हैं। जब तक आप इस चीज को अपने दिमाग में रखेंगे आपको हमेशा याद रहेगा कि स्टॉप लॉस वहां पे हिट हो सकते हैं आपके, ठीक है। सेकेंड चीज, मार्केट को जब भी एक डायरेक्शन में जाना होता है ना, वो पहले एक फॉल्स मूव देता है उल्टे साइड में। अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो एक बार वो झटके से नीचे आके लोगों को स्टॉप लॉस लेके फिर ऊपर जाएगा, या फिर मार्केट को अगर नीचे जाना है तो फिर एक बार वो ऊपर आके आप लोगों को स्टॉप लॉस लेके उसके बाद नीचे आराम से जाता है, ठीक। तो ये आपका सेटअप है। बहुत ही सिंपल से साइकोलॉजी है जो आपको मैंने बताया कि मार्केट में हमेशा हर एक बंदा पैसा नहीं कमा सकता है। तो अगर डायरेक्टली यहाँ पे ब्रेकआउट होता है तो सबको पता है कि रेंज ब्रेकआउट जो होता है वहां पे आपको ट्रेड लेना होता है और जितना रेंज होता है उतना आपको नीचे प्रोजेक्ट करके या फिर ऊपर प्रोजेक्ट करके आपको टारगेट मिल जाता है। तो ये तो हो गया आपका टेक्निकल एनालिसिस। ये चीजें हमेशा काम नहीं कर सकती है, ठीक है। ये चीजें 60% 50% काम करती हैं, बाकी चीजें आपका रिस्क मैनेजमेंट काम करता है, आपका जो मनी मैनेजमेंट होता है वो काम करता है, राइट। आई होप आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। और डायरेक्टली चार्ट पे चलते हैं, वहां पे कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, आपको थोड़ा सा, अ, बेटर क्लैरिटी मिलेगी। सो, ये आपके सामने bank nifty का 5 पर टाइम फ्रेम का चार्ट है। अभी कुछ लोग पूछेंगे कि ये कौन से टाइम फ्रेम पे एप्लीकेबल हो सकता है। देखो, टाइम फ्रेम का ऐसा है कि टाइम फ्रेम आप चाहे आप टेक्निकल एनालिसिस यूज कर रहे हैं या फिर आप कुछ भी यूज कर रहे हैं, इस मार्केट में ना हर एक चीजें हर एक टाइम फ्रेम पे काम करती हैं। आप कोई भी टाइम फ्रेम यूज कर सकते हैं, आप 1 वीक से स्टार्ट कर सकते हैं और 1 मिनट तक कोई भी टाइम फ्रेम आप इजीली यूज कर सकते हैं, चाहे मैं आपको जो भी सेटअप देता हूँ। हाँ, अगर कुछ सेटअप ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ स्विंग के लिए होते हैं या फिर सिर्फ ऑप्शंस के लिए होते हैं, उसके लिए मैं आपको अलग से हमेशा बता देता हूँ। लेकिन बाकी सारी चीजें, चाहे सपोर्ट हो, चाहे रेजिस्टेंस हो, डिमांड सप्लाई जोन, या फिर आपके फेक ब्रेकआउट्स, या फिर आपके SL Hunting, ये सारी जो कॉमन चीजें होती है ना, हर एक टाइम फ्रेम पे इक्वली काम करती है, ठीक है। तो ये हो गया आपका टाइम फ्रेम का। वापस आते हैं सेटअप की तरफ। देखो, प्राइस यहाँ पे मॉर्निंग में ऊपर गया था, उसके बाद काफी देर से एक रेंज में मूव कर रहा था। फाइनली यहाँ पे इसने नीचे के साइड ब्रेकडाउन दिया और 90% लोग यहाँ पे डेफिनेटली ट्रेड लिए होंगे। इनफैक्ट कोई भी ले सकता है, कोई यहाँ पे वो नहीं है कि यहाँ पे आपने ट्रेड लिया तो गलत है, बिल्कुल ही सही यहाँ पे ब्रेकआउट है। हाँ, एक चीज है, ट्रेंड के साथ हमेशा क्वांटिटी फुल लेते हैं। अगर आप ऊपर के साइड ट्रेड कर रहे हो और पिछला ट्रेंड जो ऊपर के साइड है तो यहाँ पे क्वांटिटी 100%, और अगर पिछला ट्रेंड ऊपर के साइड है और आप नीचे के साइड ट्रेड ले रहे हैं तो आपका जो क्वांटिटी है वो हाफ होना चाहिए, एंड उसका उल्टा भी हो सकता है बिल्कुल ही सेम तरीके से। नाउ यहाँ पे लेट से ब्रेकआउट होता है और आप मान लीजिए कि आपने ट्रेड लिया, आपका स्टॉप लॉस कहाँ पे होने वाला है? देखिए बहुत ही छोटे स्टॉप लॉस जो है स्कैल्पर वाले वो तो यहाँ पे होंगे, और दूसरी जो स्टॉप लॉस होते हैं जो आपके थोड़े से बड़े टाइम फ्रेम के होते हैं, मतलब कि लेट से कि जो लोग पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे ट्रेड करते हैं उनका स्टॉप लॉस यहाँ पे होगा रेंज के बाहर। तो मैंने यहाँ पे आपको क्या बताया कि प्राइस को अगर एक डायरेक्शन में जाना है तो पहले वो एक फॉल्स मूव लेता है दूसरे साइड लोगों को ट्रैप करने के लिए। प्राइस यहाँ पे नीचे एक फॉल्स मूव लिया, उसके बाद यहाँ पे ऊपर निकल गया। तो यहाँ पे आपने ट्रेड लिया, आपका स्टॉप लॉस हिट हुआ नहीं हुआ वो सब ठीक है, लेकिन ये जो मूव है ना इसको आपको मिस नहीं करना होता है। आपको अगर ऐसा कोई सेटअप मिल रहा है रेंज का ब्रेकआउट जहां पे आप देख रहे हो कि नीचे भी एक बार फेक ब्रेकआउट दे चुका है, तो ये जो प्रोबेबिलिटी है ना इसकी प्रोबेबिलिटी काफी बढ़ जाती है। ठीक है, तो ये चीजें थोड़ी सी आपको ध्यान में रखना होता है। सेकंड एग्जांपल अगर हम यहीं पे देखने की कोशिश करें, थोड़ा सा पीछे निकलेंगे, सेम SL Hunting देखिए आपको यहाँ पे दिख रहा है, प्राइस एक बार नीचे फेक ब्रेकआउट लेता है, उसके बाद ये वापस से ऊपर निकल गया। एंड देखिए सेम चीजें यहाँ पे भी है। सेम चीज अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये इसके पास एक रेंज था, प्राइस ने यहाँ पर रेंज का ब्रेकआउट किया और यहाँ पे वापस से रेंज के अंदर घुस गया। तो यहाँ पे आपने ट्रेड लिया वो नहीं लिया वो आपकी मर्जी है। यहाँ पे भी बिल्कुल एक ट्रेड लिया जा सकता था बिकॉज यहाँ पे एक रेंज था, रेंज के ऊपर इसने एक कैंडल क्लोज करी थी और यहाँ पे एक ट्रेड ले सकते थे with stop loss below this candle. मान लो आपने यहाँ पे ट्रेड लिया और आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट होता है, एंड उसके बाद प्राइस जब आपके स्टॉप लॉस के नीचे आने लगा ना, तो इस चीज को आप मिस बिल्कुल भी नहीं कर सकते। प्राइस एक रेंज में मूव कर रहा था काफी टाइम से, उसके बाद अगर ऊपर जाके नीचे आता है ना तो this is your ideal trade, इसको आपको मिस नहीं करना होता है कभी भी। ठीक है, सेम चार्ट में आप बहुत सारे एग्जांपल देख सकते हैं। आप चाहे bank nifty का चार्ट खोल लें, आप निफ्टी का चार्ट खोल लें, हर एक चार्ट में ना ये सारी चीजें काम करती हैं। देखिए यहाँ पे प्राइस ऊपर जा रहा था, उसके बाद एक रेंज में इसने कंसोलिडेट किया हुआ है, वापस से यहाँ पे नीचे के साइड इस रेंज को ब्रेकडाउन दिया था। तो यहाँ पे जितने भी स्टॉप लॉसेस थे उन सारे स्टॉप लॉस को खाने के बाद प्राइस इमीडिएटली ऊपर निकल गया। तो जब भी प्राइस ऐसे आपको सिचुएशन दिखाए कि प्राइस उल्टे साइड जाके लोगों के स्टॉप लॉस खा के यहाँ पे SL Hunting ऑलरेडी हो चुकी है, उसके बाद अगर सेम या फिर अपोजिट डायरेक्शन में निकल रहा है ना, तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको वापस रिवर्सल नहीं मिलने वाला है। इमीडिएटली आप कैंडल पे अपना ट्रेड लेके अपने स्टॉप लॉस ये जो रेंज है इसके अंदर डाल के और अपने जो प्रॉफिट्स हैं उनको बुक कर सकते हैं। ठीक है, तो आप चाहे जितने भी इसको बैक टेस्ट कर लें, इसको आप फॉरवर्ड टेस्ट कर लें, आपको हर एक जगह सेम चीजें मिलती हैं। ठीक है, तो आई होप आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। एंड अगर आपको कोई भी डाउट आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को डेफिनेटली लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। एंड अगर आपको सेकंड पार्ट चाहिए कैसे आप SL Hunting अवॉइड कर सकते हैं, तो मुझे नीचे कमेंट करके बताएं, मैं आपको नेक्स्ट वीक में अगर आप कमेंट करते हैं तो वो वीडियो ला दूंगा आपके लिए। That's it for today, मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then bye and thank you.